हेलो एवरीवन, तो ये वीडियो है option बायर्स के लिए मेनली। अगर आप एक option बायर हैं तो आपको पता होगा कि option में आप प्राइस एक्शन के साथ अगर option data plus future data analysis करेंगे तो कहीं ना कहीं आपके विनिंग के चांसेस इंक्रीज हो जाते हैं। तो अगर आपको वो option और फ्यूचर डेटा चाहिए तो यहाँ पे काफ़ी सारे पेड प्लेटफॉर्म्स हैं, आई चार्ट हो गया, सेंसिबल हो गया और भी बहुत सारे हैं, लेकिन वहाँ पे आपको एक हैवी फीस देनी पड़ती है मंथली, फिर कहीं जाके वो आपको डाटा अवेलेबल मिलता है। लेकिन आज हम बात करेंगे एक ऐसी free वेबसाइट की, यहाँ पे आपको वो पूरा का पूरा डाटा फ्री में मिलेगा, प्लस साइड बाय साइड बात करेंगे कि कौन-कौन सा वो डाटा है और आपको उससे क्या यूज होगा अपनी ट्रेडिंग में। तो चलिए हम प्लेटफॉर्म पे चलते हैं और साइड बाय साइड आपको बताएंगे। प्लीज एंड तक हमारे साथ बने रहिए, आपको बहुत कुछ सीखने के लिए मिलेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये है वो प्लेटफॉर्म जिसका नाम है ट्रेडिंग टिक्स, trading ticks dot com. तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे, मैं फर्स्ट कॉलम में आया हूँ फ्यूचर एनालिसिस में। अगर आप फ्यूचर एनालिसिस में देखेंगे तो यहाँ पे उन्होंने एक चार्ट बना रखा है। इस चार्ट में आपका फ्यूचर ओआई प्लस उसका प्राइस चेंज दिखाया है। अगर मैं इस कॉलम पे जाऊँ और यहाँ पे देखेंगे तो ये सिंजेन का एक स्टॉक है जिसमें प्राइस चेंज कितना हुआ, minus four point eight four percent and O I change कितना हुआ, twenty six point seventeen percent. ये फ्यूचर का डाटा बता रहा है हमें। सेकंड अगर मैं इसमें जाऊँ तो यहाँ पे लॉन्ग वर्सेस शॉर्ट, तो इसमें जब आप देखते हैं निफ्टी, निफ्टी में यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो फाइव फाइव मिनट के इंटरवल पे आपको वो बता रहे हैं कि यहाँ पे लॉन्ग अनवाइंडिंग हो रही है, शॉर्ट कवरिंग चल रही है, लॉन्ग अनवाइंडिंग, शॉर्ट कवरिंग। और अगर आप नीचे जाएंगे तो पूरे दिन का ये आपको बताएंगे कि वहाँ पे क्या चल रहा है, लॉन्ग बिल्डअप चल रहा है, शॉर्ट कवरिंग चल रही है, एवरीथिंग। अगर आप चाहें तो इसमें चेंज भी कर सकते हैं, अगर आपको निफ्टी की जगह पे कुछ और चाहिए तो वो भी मिल जाएगा। अगर आपको टाइम फ्रेम चेंज करना है तो टाइम फ्रेम भी चेंज हो जाएगा। तो अगर आपको नहीं पता कि लॉन्ग बिल्डअप शॉर्ट बिल्डअप क्या होता है फ्यूचर में, तो आने वाले दिनों में हम इसके ऊपर भी एक वीडियो बनाएंगे, तो उससे आपको काफ़ी हेल्प मिल जाएगी। थर्ड है यहाँ पे एक price into OI, price versus OI. तो यहाँ पे प्राइस चेंज के साथ साथ ओआई चेंज दिखाया है, तो ये दोनों का एक चार्ट है जिसको आप यूज कर सकते हैं अपनी ट्रेडिंग में। चलिए अब चलते हैं मेन पार्ट ऑप्शंस के ऊपर। फर्स्ट पार्ट है हमारे पास ओआई एनालिसिस। तो ओआई एनालिसिस में इन्होंने प्रॉपर इसको आपको लाइव करना पड़ेगा ताकि लाइव मार्केट में ये चेंज होता रहेगा। तो यहाँ पे ओआई चेंज है पहले सी एंड पीई का। तो अगर आप देखेंगे ये बार्स क्लियरली हमें बहुत ही ज़्यादा सब कुछ बता देती है मैक्सिमम। अगर आप देखेंगे सबसे बड़ी बार ये है, it means ये लेवल जो है 36,500 का लेवल बहुत ही अच्छी सपोर्ट का काम करेगा। अगर मैं कॉल साइड पे जाऊँ तो ये सबसे बड़ी बार लग रही है मुझे, तो it means 37,000 का जो लेवल है यहाँ पे ये सबसे ज़्यादा सीई का हुआ ही है, ये सबसे बड़ी रेजिस्टेंस का काम करेगा। अगर मैं ओवरऑल कंपेयर करूँ तो कहीं ना कहीं आप देख सकते हैं कि पुट साइड पे जो बार्स है वो ज़्यादा बड़ी हैं as compare to call side, तो कहीं ना कहीं मार्केट बुलिश है। अगर आप नीचे जाएंगे तो ये टोटल हुआ ही है, ओवरऑल हुआ ही कॉल एंड पुट साइड का। तो इससे आप intraday के लिए और वीक नेक्स्ट डे एनालिसिस के लिए भी यूज कर सकते हैं इसको। नेक्स्ट ये एक थ्री डी चार्ट है, ये थोड़ा रीड करना मुश्किल है मुझे लगता है, आप देख सकते हैं, अगर आपको लगे हेल्पफुल है तो आप यूज कर सकते हैं।
उसके बाद ट्रेडिंग ओआई, ट्रेंडिंग ओआई। तो ट्रेंडिंग ओआई में क्या है, जहां पे भी प्राइस चल रहा है मार्केट का, लेट्स सपोज मार्केट का प्राइस है 36,500 पे, तो उसके साथ साथ जो भी जिन भी strike price पे सबसे ज़्यादा ओआई होगा या ट्रेंडिंग ओआई होंगे तो वो उसका ग्राफ दिखा देगा। अब इसका बेनिफिट क्या है, लेट्स सपोज अगर मैं इस ऊपर वाले ओआई की बात करूं तो ये है 36,500 की कर्व। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे ये कर्व ड्रॉप होना शुरू होगी। ड्रॉप होने का मतलब क्या है, इट मीन्स पुट राइटर्स अपनी पोजीशन छोड़ रहे हैं। जब भी पुट राइटर्स अपनी पोजीशन छोड़ेंगे इट मीन्स मार्केट नीचे आ सकती है। जब कॉल राइटर्स पोजीशन छोड़ते हैं तो मीन्स मार्केट ऊपर जा सकते हैं। तो ये भी आपकी काफ़ी हेल्प कर देगा ट्रेडिंग में। इसके बाद हमारे पास है कॉल वर्सेस पुट ओआई। अब कॉल वर्सेस पुट ओआई में क्या है, आप अपने अकॉर्डिंग ये देखिए, यहाँ पे total P and total C का ग्राफ दे रखा है, साथ में प्राइस। कुछ लोग इसके क्रॉसओवर को भी यूज़ करते हैं, आप अपने अकॉर्डिंग अपने सेटअप के अकॉर्डिंग यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे बार्स भी दे रखी हैं आपको, तो आप अपने सेटअप के अकॉर्डिंग देख सकते हैं। यहाँ के कहीं ना कहीं टोटल जो पुट ओआई है वो जो ज़्यादा है as compare to call OI, तो हम कह सकते हैं कि मार्केट थोड़ी सी बुलिश है। इसके बाद अगर आप चलेंगे तो मल्टीपल स्ट्राइक ओआई, तो ये एक ऐसी चीज़ है जो पेड प्लेटफॉर्म से पे पाई जाती है, लेकिन यहाँ पे आपको फ्री में मिलेगी। आप अपनी चॉइस से strike price सेलेक्ट कर सकते हैं। मान लीजिए मैंने सेलेक्ट किया 37,000 की कॉल, यहाँ पे भी आप अपनी मर्जी से सिलेक्ट कर सकते हैं। मान लीजिए मैंने सिलेक्ट किया 37,000 की पुट, तो जो भी आप 5 strike price सेलेक्ट करेंगे उसकी कर्व आपके पास आ जाएगी। तो आप अपनी चॉइस से जो भी आपको लगता है कि हाँ इस ओआई का आपको एनालिसिस करना है, तो उस ओआई की आप कर्व यहाँ पे ऐड कर सकते हैं और आप उसका एनालिसिस कर सकते हैं। अगर मैं आगे चलूँ इसमें तो यहाँ पे ओआई इंटरवल वाइज भी है। इंटरवल वाइज में क्या है, यहाँ पे आपको बताएगा कि कहाँ पे सबसे ज़्यादा गेन हो रहा है ओआई का, कौन से strike price पे, एंड कहाँ पे सबसे ज़्यादा डिक्रीज हो रहा है, 15 मिनट में, 60 मिनट में एंड डे में, पूरे दिन में कहाँ पे चेंजेस आ रहे हैं। एक्चुअली होता क्या है, जब हम option chain देखते हैं ना तो वहाँ पे क्या होता है, आ, हमारे पास नंबर्स होते हैं। नंबर्स को एनालिसिस करना थोड़ा टफ हो जाता है, लेकिन बार्स को एनालिसिस करना थोड़ा ईजी होता है। तो ये आपकी काफ़ी हेल्प कर देगा। अगर मैं आगे चलूँ तो यहाँ पे प्रीमियम डिके है, ये थोड़ा option सेलर्स के लिए भी ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। ये प्रीमियम डिके की स्पीड बता रहे हैं यहाँ पे हमें। लॉन्ग वर्सेस शॉर्ट, यहाँ पे भी आप अपने strike price सेलेक्ट कर सकते हैं। मान लीजिए मैंने सेलेक्ट किया 36,000 सी, तो ये 36,000 सी के ऊपर बता देंगे आपको कि लॉन्ग अनवाइंडिंग हो रही है, शॉर्ट कवरिंग चल रही है, लॉन्ग बिल्डअप चल रहा है, जो भी चल रहा है वो आपको बता देंगे।
उसके बाद हमारे पास लास्ट पे आ गया प्राइस वर्सेस ओआई। तो इसमें आपको strike price select करना पड़ेगा। मान लीजिए मैंने थर्टी सिक्स थाउजेंड सेलेक्ट किया, तो यहाँ पे कॉल साइड का ओआई एंड प्राइस, इस साइड हमें बताएगा पुट का ओआई एंड प्राइस। तो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे कुछ लोग क्रॉसओवर यूज़ करते हैं, तो अगर आपको लगे क्रॉसओवर आपके लिए बेनिफिशियल है तो आप यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आ गई स्ट्रेटेजीज हमारे पास। ये option सेलर्स के लिए बेनिफिशियल है, जैसे स्ट्रैडल। अगर मैं स्ट्रैडल की बात करूँ तो यहाँ पे आप ऐड कर सकते हैं अपना कुछ भी प्राइस को, ठीक है, तो वो आपको बता देगा कि क्या रिजल्ट होने वाला है उसका। आप स्ट्रैडल यूज़ कर सकते हैं, स्ट्रैंगल यूज़ कर सकते हैं, मल्टीपल स्ट्राइक स्ट्रैडल यूज़ कर सकते हैं और स्ट्रैडल स्क्रीनशॉट्स। ये सब option सेलर्स के लिए काम आएंगे। उसके बाद सबसे ज़्यादा अच्छा ये intraday बैक टेस्टिंग। आप में से कुछ लोग ऐसे होते हैं जो पिछले दिनों में अपना डाटा एनालिसिस करना चाहते हैं कि अगर मैं option buying करता या सेलिंग करता, ऐसे करता उस दिन तो क्या होता, तो यहाँ पे आपके लिए बहुत हेल्प मिल जाएगी। आपको क्या करना है, पिछली बैक डेट सेलेक्ट कर लेना जो भी आपको चाहिए। मान लीजिए मैंने सेलेक्ट किया ट्वेंटी फर्स्ट, तो वहाँ पे ऐड ऑर्डर करूँगा, तो यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर लूँगा। मान लीजिए मैंने उस दिन अगर थर्टी सिक्स थाउजेंड की पुट को सेल किया होता, अगर मैंने ट्वेंटी फर्स्ट सेवन को थर्टी सिक्स थाउजेंड की पुट को सेल किया होता मॉर्निंग में, तो मुझे क्या रिजल्ट मिलता। तो आप देख सकते हैं कि एंड ऑफ द डे मुझे अराउंड फोर्टी वन हंड्रेड का प्रॉफिट आता। अगर मैं इसके साथ कुछ और भी ऐड करूं, मान लीजिए मैंने थर्टी सिक्स थाउजेंड की पुट के साथ ऊपर जाके कोई थर्टी एट थाउजेंड की, मान लीजिए मैंने थर्टी एट थाउजेंड की कॉल को भी सेल किया, तो वो आपको कंबाइन करके बता देगा कि आपको क्या प्रॉफिट होता है। ये देखिए, अगर मैं सेल करता तो मुझे प्रॉफिट आता thirty seven thousand one eight का। तो ये आपके लिए बैक टेस्टिंग में बहुत ज़्यादा हेल्प कर देगा। आपको जो भी strike price ऐड करनी है, बाइंग करनी है, सेलिंग करनी है, टाइम भी चेंज कर सकते हैं। मुझे लगता है आप यहाँ पे अगर आपको नाइन ए एम की जगह पे कोई और टाइम सेलेक्ट करना है तो वो भी कर सकते हैं आप। मान लीजिए आपको टेन ओ क्लॉक ऐड करनी है वो स्ट्रेटेजी, फिफ्टी फाइव पे ऐड करनी है, जो भी टाइम आपको सेलेक्ट करना है टाइम सेलेक्ट कीजिए, वहाँ पे वो स्ट्रेटेजी लग जाएगी। So this is all about this platform. तो होपफुली मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा, बहुत कुछ सीखने के लिए मिला होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हाँ, अगर आने वाला कोई भी वीडियो आप मिस नहीं करना चाहते तो आप बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। Thank you so much.